अस्सलाम वालेकुम रहामतुल्लाई वरकातु हूँ हेलो डियर स्टूडंस नाव टूड़े वी विल राइट नियू एसे माइ स्कूल ओके स्टूडंस प्यारे बच्चो आज हम इंग्लिश का एक नया एसे लिखने जा रहे हैं आपको ऐसे बहुत सारे ऐसे इंग्लिश में, मराठी में, उर्दु में मिल जाएंगे इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजे सब्सक्राइब करके हमारे प्ले लिस्ट में जाएए वहाँ आपको तमाम मजामीन के ऐसे मजामीन निभंद आपको मिल जाएंगे और हां बच्चों, लाइक और शेर करना न भूले So, Dear student, welcome to my channel. Now, today we will write my school composition. My school I am a student of Ikra High Secondary School. It is situated in the heart of city. It is one of the best and well-known school of our city. The school building is old and grand. There is a beautiful garden in front of the school, which is well maintained. We have a big playground also. Pére bucho, यहां पर यह बच्चा बता रहा है कि मैं Ikra High School में पढ़ता हूँ और यह situated है, city के बिल्कुल हार्ट में, यहने इसको ऐसी जगह है, जहां पर city का हार्ट कहां जा सकता है. It is one of the best and well-known school. यह अपने एक अलग पहचान रखती है. The school building is old. यह पूरानी building है, मगर grand है, एक आलिशान building है. इसी के साथ, इसकोल में big playground भी है. हमको खेलने के लिए, जिस चीज के सबसे बड़ी जरूरत होती है, वो प्लेग्राउन है, तो वो भी इस बच्चे के school में है. I know क्या आपकी school में भी होंगा. ओके, look the next. There is a beautiful garden in front of the school. यहने school के front में, school के सामने ही, बहुत बढ़ा beautiful, यहने खुबसूरत garden बना हुआ है. Which is well maintained, और उसे बहुत अच्छी तरीके से, maintained किया गया है. We have a big playground, और हमारे पास एक बड़ा playground भी है. There are about 500 students in our school, and 35 teachers. All our teachers are well-weared and highly qualified. आगी बच्चों बता रहा है, कि there are about 500. 500 students मेरे school में पढ़ते हैं, और 35 teachers हमको पढ़ाते हैं. All our teachers are well-weared and highly qualified. मेरे सभी teachers माहरे अपने पेशे में और highly qualified हैं. तो बच्चों, हमको पढ़ाने वाले टीक्चर इन है, आपको पढ़ाने वाले भी टीक्चर, obviously high qualified होंगे, आप भी इसी तरह से ऐसे आपकी स्कूल का नेम डालके, आपके टीचर्स की quantity, यानि आपके टीचर्स कीते हैं, और आपके स्कूल में बच्चे कितने हैं, स्टेंट कितनी हैं, और डालके, आप इस एसे को मॉडिफाइ करके, या इसमें कुछ चेंजेस करके, आप आपकी स्कूल के इतबार से, आपके इतबार से इस एसे को अपसे लिख सकते हैं ओके स्टूडन चलिए देखते हैं आगे देर आबाउट 500 स्टूडन इन आवरी स्कूल एं 35 टीचर्स अल आवर टीचर्स आव वेल वेर्स्ट आई हाईली कॉलिफाइंग आपके सब्यांएब से जाइब देखते हैं आपके स्टूडन साथ Okay आपके सब्सक्तूडन आपके साफिए can काइन और इनक्रेज ही स्टाफ और इस्टूरन वो हमेशा इनक्रेज करते हैं किसे इनक्रेज यहने बच्चों होसला दिलाना तो हमेशा वो होसला दिलाते रहते हैं इनक्रेज होसला अपजाई करते हैं बच्चों की और टीचर की staff and student a lot in every field but is very particular about discipline वो हर field में बच्चों के और teacher की होसला अभजाई करते हैं मगर वो बहुत पंच्छुल है बहुत ही ज़्यादा ध्यान देते हैं discipline पर यानि नजमों जबते पर expect punctuality from his student as well as teachers वो चाते हैं के मेरा बच्चे और उनके साथ साथ teachers भी पंच्छुल रहें My school has emphasis on our all development of a student It not only concentrate and academic but also co-curricular activities as a result Our school has maintained its position in various state and national level competitions यहाँ पे बच्चों ये बच्चा बता रहा है कि मेरी स्कूल में ना सिर्फ निसाबी ये ने सिर्फ किताबी तालीम पर नहीं बलके बच्चे का और राउंड डेवलेप्मेंट पे तवज़ज़ दी जाती हैं बच्चे किस तरह से चेंजेस लाए जाए उसका ओवराल डेवलेप्मेंट किस तरह से हो इस पर ध्यान दिया जाता है और उसे पुरी तरह से हर एत्बार से मेंटेन किया जाता है और इसकुल हमेशा सिर्फ अपने स्टेट लेवल में ही नहीं बलके इसका नैशनल लेवल में भी कॉंपेडिक्शन में जाती है और अपनी पोजिशन बनाया रखती है अवर अकैडमिक रिजल्ट आर अलसु गुट आइलाइक मैं स्कुल वरी मच और आइम प्राउड आफ मैं स्कुल यहाँ पे बच्चो यह प्यारा सा बच्च बता रहा है कि और अकैडमिक रिजल्ट आर आलसु गुट है हमारा हमेशा तालिमी स्कुल का रिजल्ट बहुत ही अच्छा लगता है और आई लाइक मैं स्कुल मुझे मेरी स्कुल बहुत ज़्यादा पसंद है I am proud of my school और मुझे मेरी स्कुल पे फक्र है बच्चो आपको भी आपकी स्कुल पे फक्र होना चाहिए और अपने टीचर्स पे फक्र होना चाहिए और इसलिए हम जहां पर है वो टीचर्स की वज़ा से ही है तो respect your teacher, teacher के हमेशा इज़त कीजे और साथ ही साथ अपने स्कुल की इज़त कीजे तो इस ऐसे में बच्चो आप आपकी स्कुल टीचर्स आपका नाम एड़ करके बहुत ही simple sentence से आप इसको एड़ेट करके लिग सकते हैं Okay student मिलते हैं और एक नहीं वीडियो के साथ Thanks for watching my video So students subscribe and like and share my videos Okay goodbye and see you later Thank you Thank you